Hey guys what's up welcome back another new video. Guys आज की वीडियो में आप लोग कुछ इस टाइप से देख सकते हो बैकग्राउंड में एडिटिंग एंड फेस पे एडिटिंग हो रही है एंड आप लोग भी करना चाहते हो तो वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखना। आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है तो वीडियो को एंड तक जरूर देख लेना। एक ही गुजारिश है, देख सकते हो फेस पे कितनी एडिटिंग अच्छी हुई है हम लोग की। एंड आप लोग भी ये एडिटिंग करना चाहते हो एंड जो आप लोग का side side black and white आ जाता है तो वो आप लोग हटाना चाहते हो तो गाइज आप लोग ने सही वीडियो पे क्लिक किया एंड आज की वीडियो में आप लोगों को कुछ ऐसा एडिटिंग सिखाने वाले हैं हम लोग। तो देख सकते हो बिफोर एंड यहाँ पे आफ्टर कैसा था अभी फेस, अभी कैसा हो चुका है। एंड आप लोग भी ये एडिटिंग सीखना चाहते हो तो वीडियो को छोड़ के मत जाना एंड वीडियो ओपन करो तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। आज आपका भाई कुछ नया लेके आया है वीडियो के अंदर, वीडियो को पूरा वॉच करते हो तो कुछ इस टाइप से एडिटिंग सीखोगे। एंड देख सकते हो बिफोर एंड यहाँ पे आफ्टर कितना इंटरफेस हो रहा है गाइज। तो क्या एडिटिंग आप लोग भी ऐसी एडिटिंग करना चाहते हो तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। एंड वीडियो में नया तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो क्योंकि ऐसी एडिटिंग कंटेंट रोज़ अपनी वीडियो में अपलोड करता रहता हूँ। तो गाइस देख सकते हो स्नैपसीड ऐप में फोटो को ओपन कर लिया एंड टूल वाले आइकन पे आने के बाद एच डी आर का एक ऑप्शन है उस पर क्लिक किया एंड फिल्टर स्ट्रेंथ को कम करके ब्राइटनेस को इंक्रीज़ कर लिया एंड यहाँ पे अभी राइट टिक कर दिया। बिफोर एंड यहाँ पे आफ्टर ब्राइटनेस आ चुकी है। उसके बाद गाइस अभी आप लोग को सेलेक्टिव का एक ऑप्शन मिला है, उसको यूज़ करना, वो काफ़ी अच्छी तरीके से फेस को वाइट करता है। एंड यहाँ पे आप लोग को जो एडिटिंग ला के देता है वो नेक्स्ट लेवल की ला के देता है। तो गाइस देख सकते हो कुछ इस टाइप से मैं कर रहा हूँ एंड आप लोग को भी कर लेना होगा। तो गाइस इतना करो आप लोग यहाँ पे राइट क्लिक करो एंड बिफोर एंड यहाँ पे आफ्टर देख सकते हो हम लोग का फेस वाइट हो चुका है। इसके बाद गाइस यहाँ पे आप लोग को ऊपर यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट मिलेगा तो गाइस टोनल कॉन्ट्रास्ट पे क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे आप लोग को हाई टोन जो रहेगा यहाँ पे कुछ इस टाइप से अलाउ करना होगा एंड यहाँ पे मीडियम टोन रहेगा इसको कुछ इस टाइप से अलाउ करना होगा। लो टोन को कम कर देंगे एंड यहाँ पे प्रोटेक्ट दोनों को ऑप्शन को कम कर देंगे। एंड इसके बाद यहाँ पे आप लोग को जो मीडियम टोन था उसको भी हल्का कम कर देंगे। बिफोर एंड यहाँ पे आफ्टर देख सकते हो फेस पे ब्राइटनेस आ चुकी है अभी हम लोग की। एंड आप लोग भी ये अपनी ब्राइटनेस डालना चाहते हो ब्लैक फेस पे तो गाइस कुछ इस टाइप से कर लेना। टूल वाले आइकन पे आना, फिर डिटेल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना एंड डिटेल के ऑप्शन पे आने के बाद गाइस शार्पिंग को प्लस कर लेना कुछ इस टाइप से। एंड बिफोर एंड यहाँ पे आफ्टर देख सकते हो अभी हम लोग की फोटो में एक डिटेल भी आ चुकी है एंड यहाँ पे फेस भी वाइट हो चुका है। तो फेस काफ़ी अच्छी तरीके से एडिट हो चुका है यहाँ से। एंड इसके बाद गाइस जो हम लोग सिखाने वाले हैं स्मूदिंग की ट्यूटोरियल सिखाने वाले हैं, स्मूदिंग कैसे करी जाती है full H D high quality and black black जो आता है वो नहीं आना चाहिए। आप लोग भी जानना चाहते हो ब्लैक ब्लैक कैसे नहीं आए तो गाइज़ आप लोग ने सही वीडियो पे क्लिक किया। आज की वीडियो में बहुत ही खुफिया ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे ऑटोडेस्क स्केचबुक में आप लोग काफ़ी अच्छी तरीके से अपने फेस को वाइट कर सकते हो, वाइट एंड स्मूदिंग भी कर सकते हो। वाइट तो मैंने यहाँ पे स्नैपसीड से बता दिया एंड यहाँ पे स्मूदिंग सिखाऊंगा। तो गाइस स्मूदिंग सीखने के लिए आप लोग को क्या करना होता है, टूल वाले आइकन पे क्लिक करना होता है। जो टूल मैं बताऊंगा आज की वीडियो में वो टूल यूज़ करना गाइस, आप लोग उससे यूज़ करके मुझे कमेंट करना। एंड आप लोग को जैसा इंटरफेस मिले, अगर कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो मुझे कॉन्टैक्ट करें, मतलब यहाँ पे इनबॉक्स में आप मैसेज कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो हम लोग ने कौन सा टूल यूज़ किया है। आर्टिस्ट वाले ऑप्शन पे आए हैं हम लोग, यहाँ पे ये वाला टूल यूज़ किया है। इसकी सेटिंग आप लोग को दिखा देते हैं हम लोग क्या रखने वाले हैं। तो गाइस इसको सेटिंग को ध्यान से देखना, यहाँ पे सेंसिटिव पेन वाले ऑप्शन पे आना, स्मूथेड पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे फ्लो को चेंज करना कुछ इस टाइप से एंड यहाँ पे स्ट्रेंथ को भी चेंज करना कुछ इस टाइप से।
एक बात याद रखो गाइज, यहाँ पे फ्लो एंड स्ट्रेंथ मेन रहता है, तो इसको सेटिंग को ध्यान से देखना, इसकी स्क्रीनशॉट भी ले लो एंड इसके बाद स्मूथिंग करना कुछ इस टाइप से। जैसे यहाँ पे मैं ब्रश चला रहा हूँ, ऐसे आप लोग को भी ब्रश चलाना होगा कुछ इस टाइप से यहाँ पे एडिटिंग के प्रोसेसिंग में। एंड आप लोग देख सकते हो full H D high quality smoothing हो रही है। एंड आप लोग को जानना है full H D high quality smoothing के बाद फोटो को सेव भी कैसे करें एच डी क्वालिटी के अंदर। तो गाइज़ अभी वीडियो को छोड़ के ज़रा सा भी मत जाना, क्योंकि आप लोग को आगे पता चल जाएगा कैसे फुल एच डी हाई क्वालिटी जो फोटो रहती है आप लोग की वो सेव कैसे होगी फुल एच डी हाई क्वालिटी। तो गाइज़ यहाँ पे देख सकते हो कितना बेकार लग रहा है नीचे का एरिया। एंड यहाँ पे इसके बाद हम लोग ने जो स्मूथिंग करी है वो अच्छी हो गई एरिया। एंड इसके बाद गाइज़ अभी आप लोग को क्या करना होगा वो भी मैं बताने वाला हूँ। तो स्मूथिंग हम लोग की परफेक्ट तरीके से पूरी तरीके से हो चुकी है। एंड इसके बाद अभी आप लोग स्मूथिंग करने के बाद अभी आप लोग को क्या करना होगा, फोटो को सेव कर लेना होगा। सेव टू गैलरी पे क्लिक करने के बाद एंड पिक्सार्ट ऐप में ओपन कर लेना होगा। तो गाइस पिक्सार्ट ऐप में ओपन करने के बाद फोटो को अभी आप लोग को ब्लैक टोन की जो एडिटिंग रहेगी वो सिखाने वाला हूँ। बट मैंने थंबनेल में दिखाया था ग्रीन टोन, आप लोग को ब्लैक टोन की इस वजह से सिखा रहा हूँ क्योंकि आप लोग ब्लैक टोन ज़्यादा करते हो एंड अपनी फोटो में अच्छी एडिटिंग लाना चाहते हो तो ब्लैक एंड वाइट पे क्लिक करना एंड इफेक्ट वाले ऑप्शन पे आके इसके बाद इरेज वाले आइकन पे आना, इसके बाद बैकग्राउंड पे आप लोग ऑप्शन पे क्लिक कर लेना। तो बैकग्राउंड वाले ऑप्शन पे हम लोग क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पे अभी आप लोग के फेस से हट जाएगा एंड बैकग्राउंड में एडिटिंग आ जाएगा कुछ इस टाइप से। तो गाइस आप लोग देख सकते हो मैंने यहाँ पे कर लिया एंड आप लोग को भी कर लेना होगा अलाउ करके। एंड यहाँ पे देख सकते हो हम नॉर्मल कर देंगे। नॉर्मल करने के बाद बिफोर एंड यहाँ पे आफ्टर ब्लैक टोन की एडिटिंग हो गई बैकग्राउंड के अंदर। एंड गाइज अभी आप देख सकते हो कुछ इस टाइप से लुक हो जाएगा। एंड इसके बाद यहाँ पे आप लोग के फेस पे फीकापन आ रहा है, इसको करने के लिए टूल वाले आइकन पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पे अभी आप लोग को एडजस्ट वाले ऑप्शन पे आ जाना होगा। सॉरी गाइज यहाँ पे एडजस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। एंड इसके बाद ब्राइटनेस इसकी हल्की इंक्रीज कर लेना होगा, जस्ट हल्की टू परसेंट यहाँ पे इंक्रीज करना होगा। यहाँ पे मैंने नहीं किया बट आप लोग कर लेना। इसके बाद सेलेक्टिव वाले ऑप्शन मतलब यहाँ पे आप लोग को क्लियरिटी का एक ऑप्शन मिलेगा, उसको प्लस कर लेना, कॉन्ट्रास्ट को प्लस कर लेना। एंड यहाँ पे सैचुरेशन यहाँ पे हल्का प्लस कर लेना। इसके बाद राइट टिक कर देना। फोटो देख सकते हो बिफोर एंड यहाँ पे आफ्टर। आई होप वीडियो सबको अच्छी लगी। तो इस टाइप की एडिटिंग आप लोग भी कर लो अपनी फोटो के अंदर एंड कुछ इस टाइप से एडिटिंग करके इंस्टाग्राम पे पोस्ट करो, काफ़ी अच्छी तरीके से वायरल होगी, गारंटी दे रहा हूँ मैं।